Hello student, welcome to Swarn class. Today we will going to study about the topic Northern Plain, that is one of the topic of your chapter number 2 Geography, the physical features of India. हम लोग इससे पहले वाले जो टॉपिक था उसमें द हिमालय माउंटेन के बारे में कंप्लीट डिस्कशन कर चुके हैं। अगर आप लोग अभी तक वो वीडियो नहीं देखे, वो पार्ट वन एंड पार्ट टू में है, तो आप लोग वो प्लेलिस्ट में जाकर प्लीज़ वो वीडियो देखिए ताकि ये चैप्टर आप लोगों का कंप्लीट हो सके, क्योंकि हम लोग पूरा चैप्टर वाइज वीडियो बनाते हैं एंड पूरे टॉपिक वाइज भी बनाते हैं। ठीक है, तो अभी हम लोग चैप्टर टू पढ़ रहे हैं, CLASS9 GEOGRAPHY चैप्टर टू का the physical features of India का हम लोग जो, अ, PHYSICAL FEATURES है, जैसे हिमालय माउंटेन है, NORTHERN PLAINS है, वो सारा कुछ हम लोग पढ़ रहे हैं। तो हिमालय माउंटेन हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया हुआ है एंड अब, अब हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं TheNorthernPlains। तो देखो, सबसे स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले बात होता है कि NORTHERN PLAIN किस तरह से फॉर्म्ड होता है। ओके, तो, अ, आप लोगों को याद होगा हम लोग इसे, इस चैप्टर को जब डिस्कशन कर रहे थे तो हम लोग प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में पढ़े थे, राइट। तो कि प्लेट टेक्नो, टेक्टोनिक थ्योरी किस तरह से वर्क करता है एंड तो बस वही इसी जो NORTHERN PLAIN का जो फॉर्मेशन है वो उससे रिलेट करता है। वो हम अभी देखते हैं किस तरह से। हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि यहाँ पे आपका यूरोपियन प्लेट था, ओके, एंड यहाँ पे आपका इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट्स था। तो यूरोपियन प्लेट तो अपनी जगह पे फिक्स था, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट्स आए, जैसे कि हम, अ, मैंने बताया है पहले वाले वीडियो में ही कि प्लेट्स क्या करते हैं, मूव करते हैं। ओके, तो ये मूव करते करते आए और किससे टकराए, ये प्लेट्स जो है, ये एक प्लेट है, ये प्लेट मूव करते करते आए और किससे टकराए, जाके यूरेशियन प्लेट से जाके टकराते हैं। तो जब ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये कौन सा प्लेट है, इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ठीक है, ये इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट जब यूरेशियन प्लेट से टकराते हैं तो क्या होता है इस प्लेट का अंजाम, ये फोल्ड हो जाते हैं इस तरह से, राइट। हम लोगों ने ये पहले पढ़ा था, आई होप कि याद होगा। एक यहाँ पे प्लेट है यूरेशियन प्लेट, एक यहाँ है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये मूव कर रहा है बिकॉज ऑफ मूवमेंट, जो मूवमेंट्स होती है, एंड ये मूव करते करते जाके इसे जब टकराता है तो रिजल्ट क्या होता है, ये प्लेट्स फोल्ड हो जाते हैं इस तरह से। ये फ्लेट प्लेट जब फोल्ड होते हैं उसको कौन से बाउंड्री बोला जाता है, ये आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है, क्योंकि ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं तो इसको मैं अभी नहीं बताऊंगी। आप लोग ये कमेंट सेक्शन में मुझको बताना है कि ये जो, जो प्लेट्स फोल्ड होती है इस तरह से तो वो कौन सा बाउंड्री कहलाता है। तो चलो हम लोग बात करते हैं, वापस टॉपिक पे आते हैं। हाँ, ये तो ये प्लेट्स ऐसे फॉर्म्ड हो गए, प्लेट्स ऐसे फोल्ड होने की वजह से क्या हुआ, तो माउंटेन्स फॉर्म्ड हो गए, राइट। हम लोगों ने पिछले वाले जब हिमालय माउंटेन हम लोगों ने पढ़ रहा था तो उसमें हम लोग क्या देखे कि हिमालय माउंटेन किस वजह से फाउंड हुए हैं। यहाँ पे आपके ये, अ, ऊपर साइड में यूरेशियन प्लेट थे, इधर से आपके इंडो, अ, ऑस्ट्रेलियन प्लेट जाते हैं एंड ये यहाँ पे टकराते हैं तो ये फ-, ऐसे फोल्ड हो जाता है। फोल्ड होने की वजह से पूरे नॉर्थ एंड नॉर्थ ईस्ट में क्या हो जाते हैं, माउंटेन फॉर्म्ड हो जाते हैं, जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, इसको हम लोग हिमालय माउंटेन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो अब ये, अब ये सोचो एक माउंटेन ऐसे फोल्ड हो गया, कम बड़ा हो गया, तो यहाँ नीचे, ये नीचे भी तो कुछ है, ये फोल्ड हो, फो, फोल्ड होके ऊपर उठ गया, ठीक है। तो इसका जो फुटहिल्स होता है माउंटेन्स का, हिमालय माउंटेन का जो फुटहिल्स है, फुटहिल्स क्या हुआ उसका, शिवालिक, है ना, हम लोगों ने पढ़ा तो इसका फुटहिल्स क्या हुआ, शिवालिक। ये तो आपके ग्रेटर हिमालय हो गए ऊपर में, ठीक। इसके बाद हो गए आपके मिडिल हिमालय, एंड जो फुटहिल्स हुए उसके वो क्या थे, वो शिवालिक थे। तो हम लोगों ने पहले पढ़ा है फुटहिल्स मतलब क्या है, जो नीचे रहते हैं। अब ऑब्वियसली यहाँ से यहाँ तक ये ऊपर टॉप की है, ये मिडिल हैंड, ये जो नीचे हो गए फुटहिल्स शिवालिक, ठीक है। तो अब हम लोगों ने पहले पढ़ा हुआ था कि हिमालय माउंटेन से क्या होते हैं, रिवर फॉर्म्ड होते हैं। तो ये रिवर यहाँ से जब फॉर्म्ड हुए, क्योंकि यहाँ पर पेरेनियली स्नो बाउंड होता है, इसको आप लोग ध्यान से समझ लो, यहाँ पे सालों भर पेरेनियली स्नो बाउंड मतलब सालों भर यहाँ पे बर्फ़ जमा हुआ रहता है। क्यों रहता है ये सब हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया था, थोड़ा रिकॉल कर देते हैं। Because क्योंकि ये जो है इसकी जो हाइट है, ठीक है, ग्रेटर हिमालय की जो हाइट है ये समुद्र तल से, सपोज यहाँ समुद्र है, इससे ये सिक्स थाउजेंड फीट की ऊंचाई पर है। तो हम लोग ये बात जानते हैं कि हम लोग जितना ऊपर जाते जाएंगे उतना क्या होगा, जो टेम्परेचर है वो डाउन होने लगेगा, ठीक है, राइट। तो इसी वजह से जब हम लोग ऊपर जाते हैं तो माउंटेन वगैरह में जाते हैं तो हम लोग ऑक्सीजन मास्क का ज़रूरत होता है, because जो टेम्परेचर होता है वो डाउन होने लग जाता है, माइनस में चला जाने लग जाता है। तो ये जो इसका हाईएस्ट पीक है ये सिक्स थाउजेंड मीटर फीट ऊपर है, ठीक है, सिक्स थाउजेंड मीटर ऊपर है किससे, सी से, सी लेवल से, ठीक। तो इसीलिए यहाँ पे बर्फ़ जमी हुई रहती है। तो जिसकी वजह से जब ये पिघलती है तो रिवर फॉर्म्ड करती है। ऑब्वियस सी बात है, जब ये रिवर बर्फ़ पिघलेगी तो क्या होगी, रिवर फॉर्म्ड करेगी, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अब जैसे मैंने बताया ये माउंटेन है, तो यहाँ पे फुटहिल्स पे क्या थे आपके रिवर माउंटेन के सबसे नीचे वाले हिस्से को क्या बोला गया, शिवालिक बोला गया, ठीक। और उसके अब देखो, अब फोल्ड होता कोई भी माउंटेन जब बनता है तो यहाँ पे नीचे वाले हिस्से में क्या हो जाता है, या या थोड़ा सा ऐसे आपका क्या बोलेंगे, कर्व हो जाता है, ठीक। माउंटेन ऐसे ऐसे ना जाता है, तो ये वाला हिस्सा तो आपका कर्व ही हो रहा है ना, नीचे देख रहे हो ये। तो क्या होता है जब रिवर यहाँ से जब आती है ले जब रिवर यहाँ से फ्लो डाउन होती है तो वो अपने साथ साथ कुछ सेडिमेंट्स को भी लाती है। सेडिमेंट्स मतलब छोटे छोटे कंकड़ पत्थर, मिनरल्स, रॉक के छोटे छोटे टुकड़े, चट्टान के, ठीक है, इसको हम लोग सेडिमेंट्स बोलते हैं। तो ये सेडिमेंट्स ला के ला के कहाँ पे भर देती है, जो इस टाइप का जो गैप बन जाता है ना, जो माउंटेन्स के नीचे जो ऐसा गैप बन जाता है वहाँ भरते जाती है, लाती है भरती है, ऐसे लाती है भरती है। तो क्या रिजल्ट होता है, ये जो कंटिन्यूअस है, ये जो वर्क चल रहा है ना, ये कंटिन्यू चल रहा है, ये अभी भी चल रहा है। तो ये क्या होता है, ये यहाँ से लाते ऐसे भरते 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 एक दिन क्या हो गया, यहाँ पे प्लेन बन गया। ओके, यहाँ पे प्लेन्स फॉर्म्ड हो गए, जिसको हम लोग किस नाम से जाने, NORTHERN PLAIN के नाम से जाने। देखो अब यहाँ पे बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, ये यहाँ से यहाँ तक माउंटेन हुआ आपका, ये हम लोगों ने पढ़ा था पिछले बार में, ये यहाँ से यहाँ माउंटेन हुआ। अब यहाँ से जो रिवर निकली ये यहाँ से जमा होते गई होते गई होते गई, इसके बाद यहाँ पे ये क्या हो गया, ये वाला जो एरिया आपका बन गया ये प्लेन बन गया, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। तो इस तरह से प्लेन फॉर्म हुआ। तो बेसिकली किस किस नदी का काम था ये, तो थ्री जो तीन नदी थे वो ये तीनों नदी का काम था, गंगा, इंडस एंड ब्रह्मपुत्र। ये जो सारा कुछ आपका प्लेन फॉर्मेशन हुआ, जो मैंने अभी बताया कि नदियाँ क्या करती है, ऊपर से आती है अपने साथ साथ सेडिमेंट्स को लाती है, सिल्ट को लाती है एंड यहाँ पे जमा करती है। तो ये किसका काम था, ये तीन नदी का काम हुआ। गंगा नदी भी, गंगा नदी भी यही वर्क करती, इंडस नदी एंड ब्रह्मपुत्र, बिकॉज ये तीनों, अ, माउंटेन से निकलती है। तो ये तीनों का यही काम था एंड यही तीनों रिवर्स की वजह से किस, किसका, अ, फॉर्म हुआ, प्लेन का। देख सकते हो यहाँ जो नोट्स मैंने दिया है, the NORTHERN PLAIN has been formed by interplay of three main river, the Ganga, the Indus and the Brahmaputra. I hope कि समझ में आ गया। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट पे चलते हैं, किस तरह से फॉर्म्ड हुआ, अ, पहले हम लोग ये समझ लिए। नेक्स्ट चलते हैं, this plain is formed of alluvial soil. देखो क्योंकि एल्यूवियल सॉइल क्यों, क्योंकि एल्यूवियल सॉइल जब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सॉइल्स के सिक्स टाइप्स होते हैं, टेन में आओगे तो पढ़ोगे, अभी हम लोग वन टाइप को पढ़ रहे हैं। जो एल्यूवियल सॉइल होता है ना, ये बेस्ट सॉइल होता है, ठीक है। ए, ये इसका जो, अ, कैरेक्टरिस्टिक होता है वो सबसे ज़्यादा प्रोडक्टिव सॉइल यही होता है। क्यों होता है, इसका रीज़न है। इसका रीज़न ये है कि अभी मैंने क्या बताया, ये कहाँ से लाई सेडिमेंट्स, ऑब्वियसली माउंटेन से लाई। और हम लोग जानते हैं कि माउंटेन किसमें रिच होते हैं, मिनरल्स में। पढ़े हो ना फाइव फोर फाइव में या सिक्स सेवन में भी, माउंटेन्स में मिनरल्स बहुत हैवी क्वांटिटी में पाया जाता है माउंटेन्स में, ठीक। उसका कैरेक्टरिस्टिक यही होता है। तो ये जब रिवर्स जो अपने साथ साथ मिनरल्स को भी तो बहा के लेके आई, तो ये मिनरल्स आते आते जब प्लेन में पूरा भर गए तो ये हो गया आपका एल्यूवियल सॉइल बन गया, मिट्टी बन गई, क्योंकि सिर्फ मिनरल्स नहीं लेके आई, साथ ही साथ बालू भी लाई, कंकड़ भी लाई, पत्थर भी लाई, एंड इस तरह से करके जब ये सब मिक्सअप हुआ, होते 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 ये बेस्ट सॉइल बन गया, मिट्टी का, ये मिट्टी का रूप ले लिया एंड ये बेस्ट सॉइल बन गया, जिसको हम लोग क्या बोले, एल्यूवियल सॉइल, ठीक है। इसका नाम क्या पड़ गया, एल्यूवियल, एल्यूवियल सॉइल, एंड ये one of the best soil हो गया, ठीक। तो इस, इसी रीज़न की वजह से इन एरियाज़ में बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होते हैं, वो हम लोग आगे पढ़ेंगे, ठीक। अभी यहाँ तक समझ में आ गया। This, this plain is formed of alluvial soil, it is spread on an area of seven lakh square kilometre. देखो ये जो एरिया है आपके ये यहाँ से पूरा स्प्रेडेड है एंड पूरा यहाँ से, तो ये एरिया जो टोटल प्लेन्स के एरिया है ये कितने हैं, सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक, याद रहेगा। The plain being about twenty four hundred kilometre long, ये लॉन्ग कितना है यहाँ से यहाँ तक अगर हम इसका काउंट करेंगे तो ट्वेंटी फोर किलोमीटर है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड किलोमीटर है, ठीक। टोटल एरिया कितने कवर कर रहा है, सेवन लाख स्क्वायर पर किलोमीटर एंड जो लंबाई कितनी है इसकी ट्वेंटी फोर हंड्रेड किलोमीटर, ठीक। एंड इसकी ब्रॉड कितनी है, ब्रेथ कितनी है, चौड़ाई, तो two forty to three twenty, three hundred twenty kilometre. देखो ऐसा क्यों है टू फोर्टी, ऐसा इसलिए है क्योंकि कहीं पे देखो या ये ज़्यादा चौड़ा है तो कहीं पे थोड़ा ये कम है, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक, यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा ये कम नज़र आ रहा, कम चौड़ाई नज़र आ रहा है एंड यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा है। कहने का मतलब है ये टू, टू हंड्रेड फोर्टी से लेके थ्री हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर तक ही है, यानी कि ये टू हंड्रेड फोर्टी किलोमीटर से कम नहीं है और थ्री हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर से ज़्यादा भी नहीं है, ठीक। इसी के इस टू हंड्रेड फोर्टी से लेकर थ्री हंड्रेड ट्वेंटी किलोमीटर चौड़ाई है इसकी, यही है रेंज के बीच में इसकी जो चौड़ाई आती है, ठीक है, यानी कि ब्रेथ आता है। तो ये वाला सारा पार्ट्स आप लोगों को समझ में आ गया, कहाँ से फॉर्मेशन हुआ, माउंटेन से फॉर्मेशन होता है, फॉर्मेशन हुआ किस माउंटेन से, हिमालय माउंटेन से। कौन कौन से तीन नदी लेकर के आई, Ganga, Indus and Brahmaputra. And क्या लेकर के आई अपने साथ, मिनरल्स, मिनरल्स लेकर के आई एंड सेडिमेंट लेकर के आई, जो क्या फॉर्म्ड हुआ जिससे एल्यूवियल सॉइल फॉर्म्ड हुआ एंड प्लेन फॉर्म्ड हुआ। ये सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में स्प्रेड है। ये ट्वेंटी फोर हंड्रेड किलोमीटर लंबा and two hundred forty to three hundred twenty kilometre चौड़ा है। आई होप कि ये वाला समझ में आ गया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट में चलते हैं हम लोग इसका इंपॉर्टेंस की ओर। क्या इंपॉर्टेंस है प्लेन्स का? देखो प्लेन्स जो है वो डेंसली पॉपुलेटेड है, ठीक। डेंसली पॉपुलेटेड मतलब यहाँ पर जनसंख्या बहुत ज़्यादा है, ठीक है, बहुत घना जनसंख्या वाला क्षेत्र है, ठीक है। एंड क्यों है? Because agriculturally, because it is agriculturally very productive part. क्योंकि इस वजह से है क्योंकि ये भारत का यानी कि पूरा इंडिया का सबसे ज़्यादा उपजाऊ क्षेत्र है, ठीक। उपजाऊ क्षेत्र क्यों है हम लोगों ने डिस्कस कर लिया पहले, क्यों? क्योंकि यहाँ एल्यूवियल सॉइल पाया जाता है। एल्यूवियल सॉइल तो ऑब्वियसली हम लोग अभी जस्ट बताएँ कि कहाँ से आया है, मिनरल से आप बनता है, ठीक। तो एल्यूवियल सॉइल होने की वजह से ये बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव पार्ट है। एंड ये कहाँ, ये क्या है, मोस्टली कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, ये mostly western UP, Punjab and Haryana, ये वाले एरियाज़ में NORTHERN PLAIN है, ठीक है। NORTHERN PLAIN के ये मेजर एरियाज़ है, अ, Punjab, Haryana and western UP, ठीक। तो और ये एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव है, बहुत ज़्यादा उपजाऊ है। यहाँ पे वीट, राइस जैसे जो हमारे बेसिक फूड आइटम्स हैं वो प्रोड्यूस, वो प्रोड्यूस्ड होते हैं, ठीक। इसके बाद रिच सॉइल कवर।
तो सॉइल का तो अभी हम लोगों ने पढ़ा कि इसकी जो मिट्टी है वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, रिच है, क्योंकि एल्यूवियल सॉइल है। एडिक्वेट वाटर सप्लाई, देखो वाटर सप्लाई बहुत ज़्यादा अच्छा है यहाँ पे, मतलब पर्याप्त मात्रा में जितना पानी होना चाहिए आपकी खेती को, जितनी भी पानी की ज़रूरत होती है वो सारा यहाँ पे फैसिलिटी अवेलेबल है। क्यों है? क्योंकि ऑब्वियसली यहाँ, यहाँ पे रिवर्स है, तीन तीन रिवर्स है, है ना, और इसी वजह से यहाँ, यहाँ पे क्या है, पानी की कोई कमी नहीं है NORTHERN PLAIN में, वाटर सप्लाई एडिक्वेट है। फिर फेवरेबल क्लाइमेट है, मतलब यहाँ जो, यहाँ का जो जलवायु है, ठीक, क्लाइमेटिक कंडीशन जो है वो बहुत अनुकूल है। किसके फेवरेबल है? मतलब एग्रीकल्चर के फेवरेबल है, एग्रीकल्चर के अनुकूल है। क्यों है? क्योंकि जो ये जो एक तो मिट्टी बहुत अच्छी है, ऊपर से क्लाइमेट इतना अच्छा कैसे है? क्योंकि इसके पीछे कौन खड़ा है, इसके नॉर्थ में, प्लेन्स के नॉर्थ में कौन है? देखो ये रहा प्लेन आपका, प्लेन के नॉर्थ में कौन है? प्लेन के नॉर्थ में हिमालय है, जो क्या करते हैं, जो, जो ठंड हवा को, ठंडी हवा को आने से रोक के रखते हैं, ठीक। एंड इसी वजह से ना तो यहाँ पे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, क्योंकि, क्योंकि ये सारा कुछ ये जो माउंटेनियस एरिया है तो इसकी वजह से यहाँ पे ना ज़्यादा गर्मी पड़ती है एंड ना ज़्यादा ठंडा, क्योंकि ठंडी हवा को आने से, इस साइड की ठंडी हवा को आने से ये रोक के रखता है। तो सब कुछ यहाँ बहुत फेवरेबल है। जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो NORTHERN PLAIN के बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है इन एरियाज़ में। देख सकते हो कौन-कौन एरिया यहाँ पर, राजस्थान के कुछ हिस्से, ठीक है, राजस्थान के कुछ हिस्से, इस साइड, इस साइड राजस्थान में आपका ड्रायर एरिया, ठीक है, इसके कुछ हिस्से से लेकर के पंजाब है, हरियाणा है, दिल्ली है, यूपी है, बिहार है, झारखंड थोड़ा सा है, वेस्ट बंगाल है, एंड असम एंड असम में भी कुछ, असम के कुछ पार्ट्स है, सिक्किम के कुछ पार्ट्स भी इंक्लूड हो रहे हैं, नागालैंड के कुछ पार्ट्स इंक्लूड हो रहे हैं, मेघालय के कुछ पार्ट्स इंक्लूड हो रहे हैं, एंड उत्तर प्रदेश के ऑलमोस्ट पार्ट्स इंक्लूड हो रहे हैं इसमें, ठीक है, दिल्ली के भी कुछ पार्ट्स एंड पंजाब एंड हरियाणा के ओवरऑल पार्ट्स इंक्लूडेड हुए हैं इसमें, किसमें, NORTHERN PLAIN में, ठीक। तो ये आप लोग स्टेट्स आप लोग याद रखना, ये सारे स्टेट्स किसमें इंक्लूडेड है, ये सारे स्टेट्स आपके NORTHERN PLAIN में इंक्लूडेड है। ओके, इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम लोग चलते हैं, इंपॉर्टेंस हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। ओके, एक चीज़ रह गया, some some geographical features like river and island, distributaries, doabs are found in NORTHERN PLAIN। देखो यहाँ NORTHERN PLAIN में और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स पाए जाते हैं, क्या, रिवर एंड आइलैंड, ठीक, डिस्ट्रीब्यूटरीज एंड दोआब्स। अब आप लोगों को ये नाम थोड़ा अजीब लग रहा होगा, क्या नाम है, बट हम लोग कोई नहीं, अभी हम लोग उसको वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे तो आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ जाओगे। सबसे पहले हम लोग चलते हैं रिवर एंड आइलैंड की ओर। देखो what is river and island.
Island which get formed in the river when the water level drops down is called riverine island. ये बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, ये बहुत इजी सा टॉपिक है रिवराइन आइलैंड, इसको अभी हम समझा देते हैं। देखो क्या होता है, कैसे बनता है, सबसे पहले वो देखो, ठीक। जो रिवर है, ये रिवर तो इस हमेशा डाउन वे में चलती है, ठीक ही है, ये तो आप लोग को तो ये जानते होंगे ये हमेशा कैसे चलती है, ये ऐसे करके ये डाउन वे में अपने बहती है, ठीक है ना। तो अब ये क्या है, ये जब बहती है तो क्या होता है, कहीं कहीं पे इसे इसका जो बहाव है, वेलोसिटी है, वो कम हो जाता है। देखो माउंटेन रिवर तो कंटिन्यू ये अपना वर्क कर रही है, क्या वर्क कर रही है भाई, तो ये वर्क ये कर रही है कि ये डिपोजिशनल वर्क कर रही है। डिपोजिशनल वर्क मतलब ये सेडिमेंट्स को लाने का काम, सिल्ट को लाने का काम कंटिन्यू किए जा रही, किए जा रही, ठीक। तो ये क्या करती है रिवर, माउंटेनियस रिवर ये कंटिन्यू अपना काम किए जा रही है। तो कहीं कहीं पे इसको थोड़ा इस टाइप का भी एरिया मिलता है बहने के लिए, ठीक, जहाँ पर जेंटल स्लोप होता है। जेंटल स्लोप मतलब यहाँ का बहाव कम हो जाता है, यहाँ का जो ढलान है, ये स्लोप्स, इसको स्लोप्स बोलते हैं, ये जो है ना इसको स्लोप्स बोलते हैं। तो स्टीप स्लोप होता है, जेंटल स्लोप होता है। तो कहीं कहीं पे जहाँ पे ढलान कम होता है वहाँ पर ये क्या है, ये वहाँ पे इसकी जो वेलोसिटी है वो घट जाती है, ठीक है। अब अगर पानी तुम ड्रॉप करोगे वाटर को, ठीक, तो देखना कि जहाँ पर, जहाँ की स्लोप्स यानी कि जहाँ का ढलान बहुत ऐसा रहेगा एकदम से इस तरह से, वहाँ बहुत तेज़ी से बह के आएगा, ठीक है वाटर। लेकिन जो थोड़ा इस टाइप से रहेगा वहाँ ज़रा इसका जो बहाव है वो कम हो जाता है, रुक मतलब रुकता तो नहीं है, ये, ये तो नदी है तो चलने रहने वाली है। क्या होता है इसकी जो वेलोसिटी यानी कि इसका जो बहाव है वो कम हो जाता है। तो क्या होता है उसका रिजल्ट, जब इसका वेलोसिटी कम होता है तो रिजल्ट क्या होता है कि जो सिल्ट अपने साथ लाती है ना, अगर वो जो बड़ा बड़ा वो सेडिमेंट्स है वो उनके जो कंकर पत्थर होते हैं अगर वो थोड़ा लार्जर साइड में हुए तो, तो क्या होते हैं वो यहाँ पे रुक जाते हैं आकर के, ठीक है। सपोज ये उठ-, ये अपने साथ साथ, अ, सेडिमेंट्स को ला रही है, ला रही है, तो यहाँ सेडिमेंट्स ऐसे बहते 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 आ रहे हैं, लेकिन यहाँ इसकी भाव हो गई कम रिवर की, ठीक। समझो इसको फिर से क्लियर समझाती हूँ। ये आपके माउंटेन है, यहाँ से ये बहते बहते आ रहा है, आ रही है रिवर, ये रिवर अपने साथ सेडिमेंट ला रही है, सेडिमेंट भी साथ साथ बह जा रहे बह जा रहे, क्योंकि यहाँ का बहाव बहुत तेज होता है, सेडिमेंट भी बहे जा रहे हैं। एंड ये अगर ऐसा वाला इसके बाद एरिया मिला इसको जहाँ पर इसकी, जहाँ पर स्लोप जेंटल था, ढलान कम था यानी कि, और वेलोसिटी भी इसकी कम हो गई, ये सेडिमेंट्स आते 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 तो यहाँ पे रुक गए। क्यों रुक गए भाई? रुके इसीलिए गए क्योंकि यहाँ पे नदी का बहाव कम हो गया था। नदी का बहाव कम होने की वजह से ये सेडिमेंट्स को आगे नहीं लेके जा सकी, ठीक है। एंड जब ये कंडीशन हो जाते हैं तो ये जो सेडिमेंट्स आपस में मिल मिल इस सेडिमेंट्स यहाँ जमा होते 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 एक आइलैंड फॉर्म्ड करते हैं, द्वीप, ठीक है, एक आइलैंड फॉर्म करते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिवराइन आइलैंड। समझ में आ गया? ये बहुत इजी है, इसको आप लोग प्रैक्टिकल कर सकते हो। देखना कहीं पे भी जब रिवर या छोटा सा नाला कहीं आप लोगों के घर के अगल बगल बहता हो तो जाकर के कोई बड़ा सा पत्थर वहाँ पे कोई मतलब वहाँ पे रख देना, वो बन गया रिवराइन आइलैंड, ठीक ना। तो ये क्या है, ये रिवराइन आइलैंड इस तरह से फॉर्म्ड होता है। आइलैंड तो जानते हो द्वीप, रिवराइन मतलब नदी द्वीप, बस ज़्यादा कुछ नहीं है अभी मैंने बताया। तो इस तरह से ये रिवराइन आइलैंड फॉर्म्ड होता है, ठीक है। Island which can formed in the river, माने कि कहाँ फॉर्म्ड हुआ, रिवर में, when the water level when the water level drop down. अभी मैंने हम लोग ने पढ़ा कि वाटर लेवल जब धीमा हो जाता है तो जो सेडिमेंट्स अपने साथ लाते हैं वो वहीं पे रह जाता है, वो कहीं वहाँ से जा नहीं पाता है और वहाँ वो आइलैंड के फॉर्म्ड हो जाता है। देखो मजूली जो है, मजूली जो ब्रह्मपुत्र में ये लार्जेस्ट रिवर एंड आइलैंड है पूरे वर्ल्ड का, ये असम में है, ठीक है। ये देख सकते हो इतना बड़ा है कि यहाँ पे आपके घर बस गए हैं। ये देखो, ये यहाँ से इस साइड से भी वाटर आ रहा है, यहाँ भी, लेकिन वाटर लेवल यहाँ पे देख रहे हो थोड़ा प्लेन फॉर्म में, मतलब वाटर यहाँ के जो ढलान है वो नहीं है, बहुत कम है, ठीक है। तो इसी की वजह से क्या हुआ, यहाँ पे सेडिमेंट्स जमा होते गए होते गए होते गए, ऐसा हो गया एक दिन कि ये वाटर लेवल से ऊपर आ गए, जमा होते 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 वाटर लेवल से जब ये ऊपर आ गए तो एक यहाँ पे पूरा बस्ती बस गया, ठीक। अब लोग यहाँ रहने लग गए। मजूली जिसका नाम है, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिवर एंड आइलैंड है, ठीक। ये क्लियर हो गया। एक टॉपिक चलता है डिस्ट्रीब्यूटरीज, हम लोगों ने पढ़ा ना यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटरीज। तो ये क्या चीज़ होता है, देखो ये बहुत कुछ नहीं होता है, बहुत सिंपल है। डिस्ट्रीब्यूटरीज मतलब डिस्ट्रीब्यूटर मतलब हम लोग जानते हैं बांटना, बस ये वही है। जब जब नदी क्या होती है, जब नदी जैसे मैंने बताया अभी जस्ट कि सेडिमेंटेशन की वजह से जब ये जो भाव है जब उसका कम हो जाता है तो बीच बीच में सेडिमेंट जम जाते हैं, सिल्ट जम जाते हैं, तो जिसकी वजह से उसका धारा बहुत सारे भाग में बट जाता है। देखो कैसे ये नदियाँ आ रही है अपने साथ सेडिमेंट्स ला रही है, सेडिमेंट्स जमते गए जमते गए, तो जब यहाँ सेडिमेंट जम गए तो नदी का ये दो पार्ट्स में बट गया, ठीक है। आते आते एक इधर चला गया, बीच में सेडिमेंट आ गया, एक इस साइड चला गया, समझ रहे हो। ये देखो ये बीच में आपके सेडिमेंट्स जमते गए जमते गए, तो ये सेडिमेंट्स क्या हो गए, ये एक दिन वाटर लेवल से ऊपर आ हो गए, ठीक, जमते जमते। तो यहाँ से जो पानी का बहाव आया, अब ये इसको तो पार नहीं कर सक रहा है क्योंकि यहाँ पे तो बहुत सारे सेडिमेंट्स हो गए, वाटर लेवल ऊपर हो गए एंड ऑलरेडी यहाँ का बहाव कम हो जाता है, तो ये अपना पानी क्या किया, एक ई साइड अपना रास्ता पकड़ लिया, एक ई साइड अपना रास्ता पकड़ लिया, समझ रहे हो। ये देखो ये एक इधर अपना रास्ता पकड़ लिया, एक इधर अपना रास्ता पकड़ लिया, बस इसी को डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। फिर इस, इसमें भी वही बात हुआ, ये सेडिमेंट कुछ कुछ बहा के लेके गई, लेके गई यहाँ से, फिर यहाँ पे ऐसे ऐसे करके फिर वो सारा सेडिमेंट जमा हुआ, फिर ये इधर अपना रास्ता पकड़ा, फिर ये इधर अपना रास्ता पकड़ा, ये फिर इस, इसका भी वही हाल है, इधर पकड़ लिया इधर, यानी कि ये जो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है ना रिवर वाटर सेडिमेंट्स की वजह से, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं। क्लियर है? देख सकते हो इमेज में किस तरह से ये एक रिवर आ रही है, ये बीच बीच में सेडिमेंट्स है जिसकी वजह से रिवर वाटर डिस्ट्रीब्यूट हो गया, इसको डिस्ट्रीब्यूशन बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज बोलते हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो वर्ड्स आया है वो है दोआब। इसको भी बता देते हैं। देखो दोआब क्या होता है, तो doab means land between two rivers. दो नदियाँ होती है, एक ट्रिब्यूटरीज होती हैं। डिस्ट्रीब्यूटरीज मतलब होता है कि बहुत सारे पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट हो जाना, ठीक। ट्रिब्यूटरीज मतलब होता है, अच्छा इसको थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटरीज समझ में आ गया, ट्रिब्यूटरीज भी होता है। तो जैसे ये एक रिवर है, ठीक ना, एंड इसे सिर्फ एक ही रिवर निकली, ठीक, इसे सिर्फ एक ही रिवर निकला, इधर उधर बहुत सारा नहीं हुआ, तो इसको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज। एंड इसका जो बीच वाला पार्ट को क्या बोलते हैं, दोआब। इसी के बीच वाले पार्ट्स को दोआब बोलते हैं, ठीक। जैसे कि ये एक रिवर है, इससे सिर्फ एक रिवर निकला, उसको बोलते हैं ट्रिब्यूटरीज। डिस्ट्रीब्यूटरीज तो बहुत, डिस्ट्रीब्यूटरीज जो होता है वो बहुत सारे चैनल फॉर्म्ड हो जाता है, बट जो ट्रिब्यूटरीज है उसमें सिर्फ वन, वन ही रिवर फॉर्म्ड होता है, वन और two, hardly two rivers formed होते हैं, तो जिनको सहायक नदियाँ बोला जाता है हिंदी में। तो वो क्या होता है, वो ट्रिब्यूटरीज जो फॉर्म्ड हो जाते हैं तो बीच वाले जो एरिया हो जाते हैं, ये मेन रिवर हुआ, ये उसका ट्रिब्यूटरीज हुआ, बीच वाले जो जगह रीजन है उसको दोआब बोलते हैं। चलो देख लेते हैं इसको। ये देखो, doab means land between two rivers, ठीक है। टू, दो मतलब टू, आब मतलब होता है वाटर, आब एक पंजाबी वर्ड है जिसका मतलब होता है वाटर, यानी कि दो वो वाटर के बीच में जो जगह बचती है वो हो जाता है दोआब। ये देखो एग्जाम्पल क्या है, गंगा यमुना दोआब, ये देख सकते हो आप लोग। ये देखो यहाँ से गंगा फॉर्म्ड हो रही है, दिख रहा है, एंड यहाँ से यमुना फॉर्म्ड हो रही है। तो ये जो बीच का रीजन है ना, गंगा एंड यमुना के बीच का जो रीजन है वो है दोआब। ये देखो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ये देखो ये ब्लू वाली जो लाइन है ये गंगा की लाइन है, ये देख सकते हो। फिर इसी से यमुना भी निकली हुई जो ब्राउन कलर की लाइन है। एंड जो ये बीच वाले पार्ट्स है ना, जो वाइट कलर में आप लोगों को दिख रही है, जो ब्लू एंड ब्राउन के बीच में जो वाइट पार्ट है, ये क्या है, दोआब। इसी को हम लोग दोआब बोलते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये three four important geographical features है जो NORTHERN PLAIN में इंक्लूडेड है। आई होप कि ये सारा फीचर्स क्लियर हो गया आप लोगों को। रिवर एंड आइलैंड, डिस्ट्रीब्यूटरीज, दो आप क्या होते हैं, ये NORTHERN PLAIN में फाउंड होते हैं। तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ा, आज हम लोगों ने ये इसका जो NORTHERN PLAIN का पार्ट वन पढ़ा है। तो पार्ट वन में हम लोगों ने पढ़ा कि क्या क्या फॉर्म्ड होते हैं, क्या क्या PHYSICAL FEATURE फॉर्म्ड होते हैं riverine island and distributaries and doab, and हम लोगों ने उसके इंपॉर्टेंस को पढ़ा कि क्यों वो डेंसली पॉपुलेटेड है, एंड हम लोगों ने उसके PHYSICAL FEATURES को पढ़े, किस तरह से वो फॉर्म्ड हुआ एंड कितना कितना वो फैला हुआ। नेक्स्ट पार्ट टू जो होगा तो हम लोग उसको और डिटेल्ड पढ़ेंगे इसी को। बहुत सारे और भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स है पार्ट टू के लिए। हम्म, भांगर क्या होता है, भाबर क्या होता है, खादर क्या होता है, ये सब सारा है आप लोगों का, ये NORTHERN PLAIN में ही इंक्लूडेड है। तो इसको हम लोग पार्ट टू वाले वीडियो में पढ़ेंगे। तो आप लोग जब ये वाले वीडियो देख ले तो वो वाला वीडियो भी आप लोग जरूर देखना, ताकि ये सारा कुछ टॉपिक आप लोगों का क्लियर हो जाए। So if you like my video then subscribe my channel. Thank you for watching.